नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, 10 जून को साल का पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है। ऐसे में ये भारत में दिखाई देगा या नहीं, और गर्भवती महिलाएं इस सूर्य ग्रहण के दौरान क्या करें, आपको बताएंगे तथा आपको बताना चाहेंगे कि यह सूर्य ग्रहण काफ़ी बड़ा और काफ़ी भयंकर होगा, क्योंकि यह लगभग पाँच घंटे का होगा, जिसकी वजह से यह प्राकृतिक आपदाओं का कारक बन सकता है। ऐसे में गर्भवती महिलाओं के साथ साथ हर मनुष्य को इसकी सावधानी ज़रूर बरतनी चाहिए, क्योंकि चंद्र ग्रहण के किरणें हर मनुष्य को प्रभावित करती है। ऐसे में आपको बताएंगे इस ग्रहण का सूतक काल, सही समय और ग्रहण के दौरान बरती जाने वाले उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में तथा ग्रहण के दौरान किए जाने वाले उन महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में जिनको हल्का सा भी असर आप पर और आपके बच्चे पर नहीं पड़ेगा, तथा आपको उसके बारे में भी बताएंगे जो इस दौरान करना वर्जित होता है। आपको बताएंगे सारी जानकारी। दोस्तों, वर्ष 2021 में 10 जून को साल का पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है और ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक यह ग्रहण आंशिक सूर्य ग्रहण होगा। इस सूर्य ग्रहण को भारत सहित कनाडा, रूस, ग्रीनलैंड, यूरोप, अमेरिका और उत्तरी अफ्रीका में अमेरिका में देखा जा सकता है। दोस्तों, साल का पहला चंद्र ग्रहण यह जेठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को लगेगा और भारतीय समय के अनुसार यह दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होगा और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति शाम छः बजकर इकतालीस मिनट पर होगा। यह सूर्य ग्रहण बहुत ही ज़्यादा भयंकर रहने वाला है, क्योंकि यह सूर्य ग्रहण जहाँ तक लंबा होने के साथ साथ यह काफ़ी खतरनाक होगा। दोस्तों, सूतक इसके 12 घंटे पहले ही लग जाएगा। ऐसे में गर्भवती महिलाओं को अपना विशेष ध्यान रखना होगा। उन्हें ग्रहण के दौरान बाहर नहीं निकलना चाहिए, खासकर ग्रहण की छाया को गर्भ में बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। ग्रहण के दौरान खाने पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता जरूर डाल देना चाहिए, इससे उस भोजन में पेय पदार्थों का ग्रहण का दोष नहीं लगेगा। ग्रहण के समय सभी लोगों को अधिक से अधिक भगवान के ध्यान करना चाहिए, मंत्र का जाप करना चाहिए। ग्रहण समाप्ति के बाद स्नान जरूर करना चाहिए। जी हाँ, आपको बताना चाहेंगे कि सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को हिंदू धर्म के अनुसार, पौराणिक कथाओं के अनुसार गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के दौरान घर के अंदर रहना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस दौरान घर से बाहर निकलना हानिकारक होता है। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को चाकू, पेन, सुई, कैंची जैसी नुकीली चीज़ों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार यह माना जाता है कि वे इस अवधि के दौरान शिशु में विकृति का कारण बनती हैं। ग्रहण के दौरान चाकू, कैंची, ब्लेड इत्यादि किसी भी कटने वाली वस्तुओं का उपयोग न करें, इससे अजन्मे बच्चों पर, अंगों पर बुरा असर पड़ सकता है। दोस्तों, साल 2021 में पड़ने वाला पहला चंद्र ग्रहण और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव था, ठीक उसी तरह यह सूर्य ग्रहण भी बहुत ही ज़्यादा भयानक रहने वाला है। ऐसे में आप सभी से अनुरोध करेंगे कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, इसमें कुछ उपाय भी आपको बताने वाले हैं। ग्रहण काल के दौरान कई प्रकार के अशुद्ध और हानिकारक किरणें निकलती हैं, तो कुछ कार्य हैं जिन्हें ग्रहण काल के दौरान करने की ज़रूरत रहती है, जिनसे कि गर्भ में पल रहे शिशु पर इसका कोई भी असर न पड़े। सुई धागे का उपयोग इस दौरान निषेध है। ग्रहण की अवधि के दौरान भगवान का नाम लेने के अलावा और कुछ भी नहीं करना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण को खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को सोने की सलाह नहीं दी जाती है, उसे फर्श पर फैली घास पर बैठना चाहिए। आप चाहे तो आप हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं, गायत्री मंत्र का पाठ कर सकते हैं, महामृत्युंजय मंत्र और गोपाल मंत्र का जाप कर सकते हैं। दोस्तों, सूर्य ग्रहण के बाद गर्भवती महिलाओं को स्नान करने की सलाह दी जाती है। गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण की शुरुआत से पहले भी स्नान कर लेनी चाहिए। गर्भवती महिलाओं को अपने बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए महामृत्युंजय मंत्र और संतान गोपाल मंत्र, सूर्य मंत्र और विष्णु मंत्र का जाप करना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के दौरान भोजन खाना या भोजन बनाना या पानी पीना भी मनाही होता है। ग्रहण के दौरान स्नान न करें। ग्रहण समाप्त होने के बाद स्नान जरूर करें। ग्रहण के दौरान गुरु के द्वारा बताए गए मंत्रों का जाप आप अवश्य करें। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।